नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक। दोस्तों candlestick pattern के पार्ट थ्री में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों जैसे कि आपने पार्ट वन में और पार्ट टू में देखा कि हम कैंडल को कैसे रीड करते हैं, कैसे उसका बॉडी हम देखते हैं, हाई लो किस हिसाब से होता है। फिर हमने देखा था कि उसमें हैमर कैसे बनता है वो सब। ये जैसे कि मैंने लास्ट पार्ट टू में ये बताया था कि आप फॉलिंग स्टार, shooting star या तो फिर इन्वर्टेड हैमर को कैसे ट्रेड करते हो। दोस्तों अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं इसका लिंक इसमें डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो आप उसको देख सकते हो। और दोस्तों आज हम देख सीखेंगे कि bullish engulfing and bearish engulfing, तो उसमें क्या होता है हम देख लेते हैं। तो पहला जो हमारा होगा वो है बुलिश इंगल्फिंग। इसमें आप देख सकते हो कि ये जो कैंडल यानी कि बुलिश इंगल्फिंग कब आ, हमें ट्रेड करना चाहिए। कभी भी मार्केट जब ऊपर से नीचे गिर रहा होता है तो अब हम देखते हैं सीरीज़ ऑफ कैंडल हमने चार्ट पे देखते कि रेड बनते आ रहा है। तो आपको क्या देखना है कि यहाँ पे जैसे कि रेड कैंडल है उसके बाद में एक ग्रीन कैंडल बना, वो ग्रीन कैंडल कैसा होना चाहिए? ग्रीन कैंडल ऐसा होना चाहिए कि रेड कैंडल का पूरा बॉडी को वो एंगल्फ करे, यानी कि पूरा खा जाए वैसे। तो ऐसे आप देख सकते हो यहाँ पे कि ये जो इसका बॉडी है यहाँ पे इसने ओपन किया ग्रीन ने और क्लोज कहाँ पे, यहाँ पे किया हुआ है, यानी कि ये बुलिश कैंडल है, उसने पूरा यहाँ पे जितने भी सेलर थे वो सबको यहाँ पे एब्जॉर्ब कर लिया, तो उसको बोलते हैं कि बुलिश इंगल्फिंग। दोस्तों ये एक ट्रेंड reversal candle भी माना जाता है। दोस्तों यहाँ से आप ट्रेड कर सकते हो। जब ऐसा कोई ट्रेड कैंडल बनता है तो आप कैसे ट्रेड करते हो हम चार्ट में देखेंगे। उसके बाद हम दूसरा देखेंगे कि बेरिश इंगल्फिंग सिमिलर रहता है यहाँ पे लॉजिक, बट क्या होता है कि पैटर्न उसका बेरिश में क्या होता है कि मार्केट कंटिन्यू अप ट्रेंड जा रहा है, यानी कि आपको ग्रीन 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 ऐसा कैंडल बनता हुआ दिखेगा ऊपर की साइड, फिर जाके एट द टॉप आपको एक ऐसा रेड कैंडल बनेगा, ग्रीन के बाद रेड आएगा और वो ओपन होगा जो ग्रीन है उसके ऊपर, यानी कि ये इसका हाई है उसके ऊपर यहाँ पे ओपन होगा और उसका क्लोज ये बॉडी के नीचे होगा, यानी कि यहाँ पे जितने भी बायर थे वो सबको इन्होंने एब्जॉर्ब कर लिया है यहाँ पे, तो बनता है ये बेरिश इंगल्फिंग। तो दोस्तों ये दो कैंडल हम आज देखेंगे चार्ट पे कि हमें कैसे दिखता है। As usual I always said right, the books different, chart different. तो हम चलते हैं चार्ट पे। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर देना दोस्तों।
तो हम आ गए अभी चार्ट पे। तो यहाँ पे हमें क्या देखना है कि ये जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पे कंटिन्यू एक अपर ट्रेंड चल रहा है यहाँ पे, और फिर जाके मैं एक थोड़ा जूम कर देता हूँ। हम्म, ये मार्केट यहाँ पे कंटिन्यू अप ट्रेंड में चल रहा है। एट द टॉप यहाँ पे एक ये फॉलिंग यानी कि shooting star जो हमने सेकंड चैप्टर में देखा, सेकंड पार्ट में, वहाँ उसके बाद में ये एक रेड कैंडल बना। इसका बॉडी क्या था यहाँ पे 95, इसके ऊपर ओपन हुआ और क्लोज उसके बिलो हो गया। तो अगर आपको ट्रेड करना हो तो कैसे कर सकते हो। हमारा ट्रेंड कंफर्म हो गया, ऊपर ये ऊपर जा रहा था, फिर ग्रीन के बाद एक रेड बना, तो हम उसके लो के नीचे सेल करेंगे। ये ऐसे एक आप लाइन ड्रॉ कर सकते हो। तो आपको क्या करना है, जब भी इस कैंडल के नीचे ट्रेड करें आप शॉर्ट करो और उसका आपका स्टॉप लॉस रहेगा जो स्विंग हाई रहता है, यानी कि ये प्रीवियस कैंडल को आप एज स्टॉप लॉस करके रख सकते हो। फिर आपको ट्रेड उसको करना है। यहाँ पे भी आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे हम क्यों नहीं कर सकते, करें। यहाँ पे भी है कि यहाँ एक ग्रीन कैंडल पर दोस्तों अगर आप देखोगे तो ये मार्केट यहाँ से कंटिन्यू ऊपर आ रहा था, फिर यहाँ पे इनसाइड बार बनाया और फिर कंसोलिडेशन हो गया, यानी कि ये हमारा कंडीशन यहाँ पे अप्लाई नहीं होता है। अगर यही चीज़ यहाँ पे ऊपर कहीं पे बनता, फिर ये रेड कैंडल बनता ये वाला, तो यहाँ पे एक कंफर्मेशन हो जाता है कि हाँ हम इसको शॉर्ट करके जा सकते हैं। फिर हमें देखना होता है कि बुलिश इंगल्फिंग कैसा होता है। ये हमने एक बेरिश देखा, एक मिनट छोटा कर देता हूँ, यहाँ पे हमें मिलेगा एक कंटिन्यू पैस, यहाँ पे चल रहा है मार्केट नीचे की तरफ आ रहा है, कंटिन्यू आ रहा है, करेक्ट। फिर हम ये यहाँ पे आप देखोगे तो आपको मिलेगा कि Bearish engulfing है, करेक्ट। यहाँ पे एक bullish engulfing है, पर यहाँ पे क्या हुआ, इसके हाई के ऊपर यहाँ पे उसने ब्रेकआउट नहीं दिया, पर इसके लो के नीचे इसने ब्रेकआउट दे दिया है, तो ये इनवैलिड हो जाएगा, हमें एक नेक्स्ट ढूंढना है। तो दोस्तों कभी भी ट्रेड करो तो आपको कंफर्मेशन का वेट करना है कि हाँ ये ब्रेकआउट के बाद मिलता है कि नहीं। अगर ब्रेकआउट में वॉल्यूम भी मिल जाता है तो बहुत ही बढ़िया रहता है। तो इसमें क्या हो रहा है कि एवेन्यू सुपरमार्ट कंटिन्यू नीचे आया हुआ है, यहाँ पे इस लेवल पे आके इसने क्या किया, इसके बॉडी के नीचे ही ओपन हुआ और क्लोज किया हुआ है, फिर नेक्स्ट डे इसके ऊपर ही बंद हुआ है। तो हम क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पे ट्रेड करने के बजाय आप करना होगा इसके ऊपर ट्रेड, यानी कि आपको यहाँ इस लेवल के आसपास ट्रेड मिलेगा, यहाँ पे भी नहीं मिलेगा क्योंकि ये पूरा गैप अप ही ओपन हो रहा है। आपको ये लेवल का वेट करना है फिर ट्रेड करना है। यहाँ पे मैं क्यों बोल रहा था, यहाँ पे ये Bearish engulfing नहीं काउंट होगा, क्यों? क्योंकि ये ट्रेंड नीचे आ रहा है और यहाँ पे बन रहा है। Bearish engulfing कब बनना चाहिए, जब मैं ये लेता हूँ एक मिनट कैंडल के देख, आपका ट्रेंड क्या हो रहा है, नीचे आ रहा है, तब जाके ये बना हुआ है। पर हमें चाहिए कब, बेरिश के लिए चाहिए कि मार्केट ऊपर जाता हो, फिर ये रेड कैंडल यहाँ पे बने, तब हमें बेरिश एंगल्फिंग को ट्रेड करना है। नीचे जाते वक्त हमें क्या ढूंढना है, हमें बुलिश एंगल्फिंग ढूंढना है दोस्तों। ऐसा कैंडल पैटर्न ढूंढना है। आपको बुक के जैसा नहीं मिलेगा दोस्तों, पर आपको यहाँ पे ढूंढना होता है कि कैसे आप ये अप्लाई कर सकते हो। अगर ऐसे बीच में कहीं पे भी बनता है तो उसको हम इनसाइड बार कैंडल के हिसाब से आप ट्रेड करके जा सकते हो। अगर कंटिन्यू पैटर्न आ रहा है तो ये बेरिश कैंडल काउंट होगा, उसके लो के नीचे आप शॉर्ट करेंगे। पर ट्रेंड रिवर्सल के लिए हमें वो कंडीशन याद रखना है, नीचे मिलेगा बुलिश एंगल्फिंग, ऊपर मिलेगा हमें बेरिश एंगल्फिंग। यहाँ पे भी एक कंटिन्यू ऊपर मार्केट जा रहा है, आपने देखा यहाँ पे ट्रेंड कंटिन्यू जा रहा है। हमें बेरिश इंगल्फिंग कहाँ पे मिला, इस लेवल के आसपास, करेक्ट। यहाँ पे एक कैंडल बना दो जी, उसके बाद में बेरिश एंगल्फिंग, हम इसको शॉर्ट करेंगे ये लेवल के नीचे। तो यहाँ पे अभी तक हमें ये जो ट्रेंड अब चल रहा है, यहाँ पे अभी तक हमें बेरिश एंगल्फिंग मिला नहीं है, तो हम कंटिन्यू जाते हैं। यहाँ पे बेरिश एंगल्फिंग क्यों नहीं मानेंगे, क्योंकि यहाँ पे क्या हुआ है, इसके लो के ऊपर क्लोज किया है इसका, करेक्ट, तो ये इनवैलिड हो जाएगा। इसको ट्वीज़र बोलते हैं। हम दूसरे चार्ट पे चलते हैं जहाँ पे हमें और कोई मिले। ये भी एक कैंडल पैटर्न होता है रिवर्स का, रिवर्सल का, मैं आपको बाद में वो बताऊंगा। ये भी एक तीन जो है ब्लैक क्रो, ये भी एक कैंडल पैटर्न रहता है। यहाँ पे आपको एक बुलिश एंगल्फिंग मिल गया है। जैसे कि मार्केट यहाँ पे कंटिन्यू गिर रहा है, ये कैंडल ने इसने इसका जो भी ये लो था, यानी कि ये सेलर थे, उसको यहाँ पे एंगल्फ कर दिया, आपका लॉन्ग बनेगा इसके ऊपर यहाँ पे, और आपका स्टॉप लॉस आएगा ये वाला, और आप स्विंग ट्रेड उसको कर सकते हो दोस्तों। यहाँ पे भी नहीं बना है क्योंकि इसका ये बॉडी इसके बॉडी से नीचे से स्टार्ट हुआ है। हमें एक और यहाँ पे bullish engulfing candle मिला है, ये वाला दोस्तों। यहाँ पे इसके लो के नीचे ही यहाँ पे एग्जैक्टली और इक्वल टू के बराबर है, यानी इसका क्लोज मैं देखता हूँ क्या है, थ्री टू, इसका इसका लो है close three two five three two, ये ओपन कहाँ पे हुआ, हाँ सिमिलर है। अगर पॉइंट के हिसाब से देखें तो ये ग्रीन वाला उसके नीचे से स्टार्ट हुआ है, क्योंकि इसका क्लोज हुआ था 0.5 जबकि इसका लो है थ्री टू, करें। तो ये भी एक बुलिश engulfing candle है और इसका कंफर्मेशन इस लेवल के ऊपर हमें मिलता है, 2560 के ऊपर आप ट्रेड करके जा सकते हो दोस्तों। एक यहाँ पे बेरिश इंगल्फिंग मिला है, पर आप जैसे देख सकते हो यहाँ पे एक्टिवेशन के बाद में भी इतना इसका मूवमेंट आया नहीं है, राइट। जैसे हर कैंडल का ड्रॉबैक्स रहता है, हर एक स्ट्रेटेजी का भी रहता है। None of the strategy we can consider at hundred percent but you need to count as sixty to seventy percent. अगर सिक्सटी परसेंट भी आप काउंट करके चलते हो तो वो बढ़िया हो जाता है। यहाँ पे देखोगे इन यहाँ पे एक बना है Bearish engulfing, यहाँ पे क्या हुआ, इसके नीचे इसको ब्रेक ब्रेक करना है, ये लेवल के नीचे, करेक्ट। यहाँ पे इसने एक कैंडल बनाया नीचे, इसके लेवल के नीचे, फिर यहाँ पे कंसोलिडेशन हुआ और आप देख सकते हो कि यहाँ पे सब लॉन्ग वीक बना हुआ है। फिर यहाँ पे एक बड़ा कैंडल बना और फिर इसने यहाँ पे स्टॉप लॉस इसका ले लिया। आप देखोगे तो स्टॉप लॉस हंटिंग हो गया और फिर वापस ये कंटिन्यू नीचे आने लगा था। यहाँ पे देखोगे तो एक कंटिन्यू अप ट्रेंड के बाद कंसोलिडेशन हुआ इस लेवल के, ये जो रेजिस्टेंस था उसके आसपास इसने यहाँ पे एक कैंडल बनाया, फिर इसने यहाँ पे लो लगाया हुआ है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको ये छोटा सा वीडियो में पता चला होगा कि हमें कौन सी जगह पे क्या ट्रेड लेना है। दोस्तों मैं एक बार फिर से बता देता हूँ आपको कैसे ट्रेड करना है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आपको इस वीडियो में पता चला होगा कि हमें इंगल्फिंग और Bearish engulfing, bullish engulfing को कैसे ट्रेड करना है और किस लेवल पे करना है। दोस्तों बुलिश इंगल्फिंग ऑलवेज बॉटम या तो सपोर्ट पे होना चाहिए, Bearish engulfing टॉप या तो फिर रेजिस्टेंस पे होना चाहिए। बिटवीन दिस कंसोलिडेशन हमें उसको अवॉइड करना है। Bearish engulfing में हमें एक कंटिन्यूएशन ग्रीन कैंडल मिलना चाहिए, उसके बाद में एक रेड रेड कैंडल होना चाहिए, उसके लो के नीचे ब्रेक करें तब हमें ट्रेड करना है। बुलिश इंगल्फिंग में एक कंटिन्यूएशन फॉल होना चाहिए मार्केट का, उसके बाद में हमें एक ग्रीन कैंडल मिलना चाहिए, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो, उसके हाई को क्रॉस करें तब हम उसको लॉन्ग करके जा सकते हैं। दोस्तों आप इस इस पैटर्न सब है जो मैंने वन टू एंड थ्री पार्ट में सिखाया है, आप उसको चार्ट में प्रैक्टिस करो। आप देखो कि आपको कहाँ पे मुश्किल आ रही है, आप मुझे कमेंट में लिख सकते हो कि क्या ये अच्छा काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। और कोई और भी आपको पैटर्न अगर आ, सीखना है कैंडल का तो आप वो भी मुझे कमेंट में सुझाव के डाल सकते हो, मैं वो नेक्स्ट वीडियो में कवर करने का ट्राई करूँगा। थैंक यू दोस्तों, bye bye, have a good day.